Hello everyone, my name is Amit. FOUNDATION CLASSES BY AMIT YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए 100% इंपॉर्टेंट है, इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। देखिए, आज जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं वो हम डिस्कस करेंगे CTET जो आपका लेवल 2 था उसकी आंसर की साइंस की। अब आप ये सोच रहे होंगे 8 से 9 दिन हो गए पेपर को हुए, तो इतनी लेट आंसर की क्यों? देखिए, जब भी मैं करवाता हूँ ना, मैं हमेशा 100% प्रूफ के साथ करवाता हूँ, तो इसलिए मैं लेट हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि कहाँ से क्वेश्चन आए थे, ताकि आप उसी तरीके से आगे की प्रिपरेशन कर सकें, क्योंकि अभी भी आपके माइंड में डाउट होगा, किसी ने कुछ बताया, किसी ने कुछ बताया, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद जो आपका डाउट है ना वो 100% क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। आमाशय हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यानी कि HCl उत्पन्न करता है, जो भोजन के भंजन में, भंजन का मतलब होता है भोजन को तोड़ना, यानी कि भंजन में क्या करता है, सहायता करता है। ये स्टेटमेंट आपकी 100% करेक्ट है। ठीक है, आगे देखिए, पाचक रसों को क्रिया करने के लिए अम्लीय माध्यम की आवश्यकता होती है। ये स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है। यहां पर जो आपका राइट आंसर होगा आंसर नंबर 4 होगा। ठीक है, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। अब आप प्रूफ देखिए, आमाशय का आंतरिक स्तर यानी कि स्तर श्लेष्म हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पाचक रस स्रावित करता है। आप देख रहे हैं ना, आगे देखिए, श्लेष्म आमाशय के आंतरिक स्तर को सुरक्षा प्रदान करता है। अम्ल अनेक जीवाणुओं को नष्ट करता है जो भोजन के साथ वहां तक पहुंच जाते हैं। और साथ ही यहां से स्टार्ट कीजिए आप, साथ ही यह माध्यम को अम्लीय बनाता है। कौन? आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जो क्या करता है, जिससे पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता मिलती है। तो आपका ऊपर आंसर मिल गया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उत्पन्न करता है, और नीचे आपको आंसर मिल गया पाचक रसों को क्रिया करने में सहायता भी करता है, यानी कि दोनों स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, नाइट्रोजन यौगिकरण शब्द का अर्थ क्या है? तो देखिए आप पहले आप प्रूफ देख लीजिए। क्या होता है, पौधे एवं जंतु वायुमंडलीय नाइट्रोजन का उपयोग सीधे नहीं कर पाते हैं। मिट्टी में उपस्थित जीवाणु व नील हरित शैवाल वायुमंडलीय नाइट्रोजन का क्या करते हैं, स्थिरीकरण करते हैं और नाइट्रोजन यौगिकों में परिवर्तित कर देते हैं। यानी कि जो जीवाणु होते हैं ना वो क्या करते हैं, जो फ्री नाइट्रोजन है ना वायुमंडल के अंदर, उसको परिवर्तित करते हैं यौगिकों के अंदर। ठीक है, अब आप ऑप्शन को देखिए, नाइट्रोजन यौगिकों का गैसीय नाइट्रोजन में रूपांतरण एकदम गलत है भाई, उल्टा कर दिया यहां पर इन्होंने। गैसीय जो नाइट्रोजन है ना वो यौगिकों के अंदर कन्वर्ट होती है। ठीक है, मृदा में उपस्थित जीवाणुओं द्वारा अमोनिया का नाइट्रेट में रूपांतरण, ये भी आपका नहीं होगा, उससे अगला भी आपका नहीं होगा। करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फोर, यानी कि जीवित प्राणियों के लिए अधिक यूजेबल, प्रयोग लायक का मतलब होता है यूजेबल रूप हेतु वायुमंडलीय नाइट्रोजन का रूपांतरण करना, यानी कि हम वायुमंडलीय नाइट्रोजन ना उसका रूपांतरण कर रहे हैं, तो आंसर होगा आंसर नंबर फोर करेक्ट। ठीक है, आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस अवस्था में स्प्रिंग में न्यूनतम यानी कि कम से कम स्थितिज ऊर्जा होती है। अब आपको पोटेंशियल जो एनर्जी होती है ना, स्थितिज ऊर्जा, तो पोटेंशियल एनर्जी का आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए, एमजीएच होता है, यानी कि जो आपकी हाइट है ना वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब सीधा सा पता है आपको, अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के अंदर है, जितनी ज्यादा हाइट होगी उतनी ज्यादा क्या होगी आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी। और यहां पर पूछिए कम से कम हो, तो कम से कम कब होगी, जब आपकी हाइट कम से कम होगी। ठीक है, तो देखिए स्प्रिंग को न तो संपीड़ित किया जाता है न ही खींचा गया है तथा वह भूमि पर पड़ा हुआ है, ये होगा आपका करेक्ट आंसर। ठीक है, इसका प्रूफ मैं इसलिए नहीं दे पाया क्योंकि यह अप्लाइड क्वेश्चन है आपका। ठीक है, तो इसलिए आप इस चीज को समझिए, इसका हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर वो यही होगा, आंसर नंबर फर्स्ट। आगे बढ़ते हैं, उस समुच्चय की पहचान कीजिए जिसमें अनियत तापी जीवों को समाविष्ट किया गया है। अब देखिए आपको अनियत तापी यानी कोल्ड ब्लडेड जो होते हैं ना उनका मतलब पता होना चाहिए, यानी इसके अंदर वो आते हैं जो अपना जो तापमान है ना शरीर का सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज कर लेते हैं, वो आते हैं आपके कोल्ड ब्लडेड या अनियत तापी के अंदर। तो देखिए जो डॉल्फिन है वो स्तनधारी के अंदर आती है, इसकी वजह से ये आंसर नहीं होगा आपका। मानव है वो किस में आता है, आपका स्तनधारी के अंदर। क्या हम लोग जो हमारे शरीर का टेम्परेचर है उसको चेंज कर पाते हैं? जैसे सर्दियां आती हैं तो सर्दियों में हमें सर्दी लगती है ना, क्यों लगती है? क्योंकि हम लोग गर्म होते हैं और सर्दी है बाहर तो हमें सर्दी लगेगी, तो हम टेम्परेचर को सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज नहीं करते हैं, तो ये भी आपका नहीं होगा। करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर नंबर सी। और जो मेंढक है इसका प्रूफ हंड्रेड परसेंट मिल गया था, ठीक है, और जो बाकी जगह है सर्प और कॉकरोच उनका अलग अलग जगह पर था, तो आप हंड्रेड परसेंट यकीन मानिए आपका जो करेक्ट आंसर है वो है आंसर नंबर थ्री। ठीक है, आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से मात्रकों के युग्म का समान भौतिक राशि को मापने के लिए प्रयोग किया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर आएगा आंसर नंबर सेकंड। इसका एक डेरिवेशन है, लेंदी है, तो इसलिए आप करेक्ट आंसर याद रखिए, आंसर नंबर सेकंड होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए निषेचन के समय पिता के शुक्राणु और माता के अंडाणु संयुक्त होकर क्या बनाते हैं? इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ना, हर किसी को पता है, आपके एनसीईआरटी में एज it is दिया गया है। ठीक है, सबसे पहले जायगोट बनता है, जायगोट के बाद एम्ब्रायो बनता है, फिर यूट्रस में यानी गर्भाशय के अंदर आता है, उसके बाद क्या होता है, गर्भधारण होता है, यानी कि फोर्टियस बनता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर नंबर सेकंड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following reaction are not feasible. ठीक है, यानी कि फिजिबल नहीं है, ये आपका डिपेंड करता है रिएक्टिविटी के ऊपर। तो आपको अगर रिएक्टिविटी के बारे में पता है ना, ये क्वेश्चन एकदम बेहद ही ईजी था। इसका जो करेक्ट आंसर आएगा आंसर नंबर थ्री आएगा, Z N C A S O four. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन से ग्राफ सीधी रेखाएं दिखाते हैं? देखिए आप, विराम अवस्था में पिंड वस्तुओं का दूरी समय ग्राफ। अब देखिए नॉर्मल सी बात है, विराम अवस्था में है तो ये आपका ग्राफ है, ठीक है, और किसके बारे में बोल रहा है? समय और दूरी के बारे में। तो ये मान लो आपका क्या है, समय है, और ये क्या है, आपकी दूरी है। तो एकदम विराम अवस्था में है ना, तो स्ट्रेट लाइन आएगा। ठीक है, आगे देखिए, एक समान त्वरण के साथ गतिमान पिंड वस्तु का वेग समय ग्राफ, ये भी क्या आएगा, आपका स्ट्रेट लाइन ही आएगा, क्योंकि एक समान बोल रहा है, यानी कि आपकी यूनिफॉर्म स्पीड है, एक्सेलरेशन जो है वो यूनिफॉर्म है, तो उसकी वजह से ये भी क्या आएगा, आपका स्ट्रेट लाइन आएगा। उसके बाद देखिए, विराम अवस्था में पिंड वस्तु का वेग समय ग्राफ, ये भी क्या आएगा, आपका स्ट्रेट लाइन ही आएगा, लेकिन जो स्ट्रेट लाइन नहीं आएगा वो होगा आंसर नंबर सी। तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा ए बी एंड डी। ठीक है, यानी करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे चलते हैं, चार द्रवों ए बी सी और डी के घनत्व नीचे दिए गए हैं। देखिए साइंस के अंदर अप्लाइड क्वेश्चन पूछे हैं, तो इसलिए मैं इनका आपको एग्जैक्ट प्रूफ नहीं दिखा सकता, लेकिन इनका हंड्रेड परसेंट रीजन है ना वो आपका दे रखा है। अब जब हम थ्योरी क्लासेस करेंगे ना, हमने एनसीईआरटी जो साइंस है, सोशल साइंस है, उसकी थ्योरी क्लासेस स्टार्ट कर दी है। जो साइंस है उसकी थ्योरी क्लास कल से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ ये दिखाना चाह रहा था, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपके आते हैं और वहीं से आते हैं। पेपर हार्ड नहीं था, लेकिन जिनका अच्छे से रिवीजन नहीं था ना, उनके लिए पेपर रियल में ही हार्ड था, क्योंकि यहाँ पर अप्लाइड क्वेश्चन आए थे, समझने वाले क्वेश्चन आए थे। अब इस क्वेश्चन को देखिए आप, चार द्रवों ए बी सी डी के घनत्व नीचे दिए गए हैं, ये घनत्व दे दिए, ये द्रव दे दिए भाई, और ये इनके घनत्व दे दिए। तो यहां पर पूछा है इस सूचना के आधार पर निम्नलिखित में से सही कथन की पहचान कीजिए। अब एक बात बताइए मेरे को, घनत्व के बारे में आपको अच्छे से पता है, जैसे हमने ईवीएस में मृत सागर के अंदर पढ़ा था। अब जो मृत सागर होता है ना, उसमें जो पानी का घनत्व है बहुत ज्यादा होता है, वहां पर जो एक इंसान है ना वो भी आसानी से तैर लेता है, वहां पर हमने ये चीज देखी थी। ठीक है, तो उसके बेस पर आप सोचिए। अब आप अब यहां पर क्या दिया गया है, फर्स्ट ऑप्शन को देखिए आप, एक बिंब जो द्रव सी में तैरता है वह द्रव ए में तैर भी सकता है और नहीं भी, यही होगा करेक्ट आंसर। क्यों होगा भाई, नॉर्मल सी बात है, जो द्रव सी में तैरता है, अब सी का घनत्व क्या है, नौ सौ चौबीस है, तो वह द्रव ए में तैर भी सकता है और नहीं भी। अब द्रव के ए क्या है, सात सौ पिचासी, यानी कि घनत्व आपका कम है ना, कम दे रखा है ना, तो आपको क्या पता भाई, हो सकता है जो आपका द्रव है, जो सी है, उसका घनत्व इन दोनों के बीच में हो, यानी कि यहां पर कहीं पे हो, तो आप नहीं बता सकते एग्जैक्ट, तैर भी सकता है और नहीं भी तैर सकता, यही होगा आपका करेक्ट आंसर। आगे देखिए, एक बिंब जो द्रव ए में तैरता है वह द्रव बी में तैर भी सकता है और नहीं भी। अब ए में तैर रहा है।
यानी कि 785 जो घनत्व है उसके अंदर तैर रहा है, तो नॉर्मल सी बात है जब आगे ज्यादा वाला आएगा उसमें तो तैरेगा ही तैरेगा, सीधा और सिंपल सा है ना, क्योंकि आगे तो घनत्व क्या है बढ़ता जा रहा है ना, और जितना ज्यादा घनत्व होगा उसके ऊपर हल्की चीज तो तैरेगी ना, तो इसलिए ये तो आपका नहीं हो सकता। इसी तरीके से आपका 3 और 4 है, सेम लॉजिक लगेगा, ये भी नहीं होंगे, करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। विद्युत धारा एक सदिश राशि है, गलत है भाई, विद्युत धारा है वो अदिश राशि होती है। विद्युत धारा वह राशि है जिसके पास परिमाण के साथ साथ दिशा भी है, हाँ ये करेक्ट है। अब आप ये बोलेंगे जब परिमाण भी है और दिशा भी है तो वो तो नॉर्मल सी बात है सदिश होनी चाहिए, लेकिन नहीं भाई, जो विद्युत धारा है वो अदिश राशि है, इसमें एक संयोजन का नियम लगता है, उसकी वजह से ये क्या है, ये एक अदिश राशि है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ए आपका गलत है और आर आपका सही है, यानी कि आंसर नंबर 3। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किन कोशिका अंगकों में स्वयं का डीएनए होता है? अब देखिए मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूं। प्राथमिक रूप से अंगक हैं जिसमें स्टार्च, तेल तथा प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं। क्लोरोप्लास्ट की भीतरी संरचना में बहुत सी झिल्ली वाली परतें होती हैं जो स्ट्रोमा में स्थित होती हैं। प्लेस्टिड बाह्य रचना में माइटोकॉन्ड्रिया की तरह होते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया की तरह प्लेस्टिड में भी क्या मिलता है, अपना डीएनए तथा राइबोसोम मिलता है। तो आप इस लाइन को पढ़ लीजिए। तो नॉर्मल सी बात है, करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, माइटोकॉन्ड्रिया भी है और आपका प्लेस्टिड भी है और न्यूक्लियस के अंदर हमें पता है डीएनए होता ही होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ए बी एंड सी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए आप, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जीवित कोशिकाओं के संबंध में सही है? अब एक बात बताइए, एकदम इजी क्वेश्चन है, आप अच्छे से समझना। सभी सूक्ष्मदर्शी सूक्ष्म होते हैं तथा इन्हें नंगी आंखों से देखा नहीं जा सकता। गलत है भाई, सभी नहीं होते। अगर मैं आपसे पूछूं जो शुतुरमुर्ग है वो भी तो एक कोशिका है ना, और उसको आप नंगी आंखों से आराम से देख सकते हैं, तो इसलिए ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई। अब आगे देखिए, सभी की कोशिका भित्ति होती है, ये भी गलत है। जो कोशिका भित्ति होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ पादपों में पाई जाती है, पौधों के अंदर पाई जाती है। ठीक है, सभी की केंद्रकीय झिल्ली होती है, ये क्या है, ये भी आपका गलत है, ऐसा भी नहीं होता। आगे देखिए, सभी की कोशिका झिल्ली होती है, ये आपका करेक्ट है। तो यहां पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब ये क्वेश्चन आया था आपका, अब इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, इसका मैंने आपके सामने प्रूफ भी लगा दिया है कि कहां से आया। अब कागज के बारे में है, तो कागज कितना समय लेता है, 10 से 30 दिन लेता है। तो कागज कहां पे है, ई, यानी ई का क्या हो गया आपका 3 हो गया। देख लीजिए आप, ई का 3, तो यानी ये भी आपका कैंसिल, ये भी कैंसिल, बचे आपके 2। अब देखिए आप, उसके बाद रखा है सूती कपड़ा, सूती कपड़ा लेगा 2 से 5 माह, तो यानी कि सी का क्या होगा 2 से 5, यानी कि सी का आपका फर्स्ट होगा। अब देखिए सी का फर्स्ट कहां पे है, सी का आपका फर्स्ट, यानी कि आंसर नंबर क्या हो जाएगा आपका सेकंड। मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया है, आपका एनसीईआरटी के अंदर से ही क्वेश्चन है, लेकिन ये चीजें अलग-अलग जगह पर दी गई हैं, इनको एक साथ करना होता है, तो इसलिए आप CHANNEL को सब्सक्राइब कर लेना, आपको BEST से BEST MATERIAL दिया जाएगा, याद रखना आप। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है आपका, एक ऊंचाई से 15 ग्राम द्रव्यमान का पंख छोड़ा जाता है, यह पाया जाता है कि वह एक समान वेग से गिर रहा है, तो उस पर काम करने वाला नेट बल कितना होगा। अब देखिए सीधा और सिंपल सा आंसर था। अब यहां पर क्या बोला गया है, 15 ग्राम, ठीक है, जो मास है वो तो 15 ग्राम दे दिया, लेकिन यहां पर एक समान वेग बोल दिया, यानी जो वेलोसिटी है ना वो इन्होंने कांस्टेंट दे दी, और जो फोर्स है, फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू ए, यानी कि मास इंटू एसेलरेशन। जो एसेलरेशन होती है वो आपकी वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड होता ही है। जब वेलोसिटी ही इन्होंने क्या दे दी, कांस्टेंट दे दी, कांस्टेंट मतलब जीरो दे दी, तो एसेलरेशन होगी क्या, वो भी जीरो होगी। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा आपका, आंसर नंबर फर्स्ट, एकदम इजी था, कंसेप्ट वाले क्वेश्चन है ये, ठीक है। आगे देखिए, एक्स थ्री प्लस आयन तत्व एक्स, जिसके अंदर परमाणु द्रव्यमान सताईस है और परमाणु क्रमांक कितना है, तेरह है, से प्राप्त हुआ है, तो एक्स थ्री में प्रोटोनों, इलेक्ट्रॉनों तथा न्यूट्रॉनों की संख्या बताइए। अब आपको अच्छे से पता होना चाहिए जो आपका एटॉमिक मास होता है ना, यानी कि द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या के अंदर क्या क्या शामिल होता है, आपका प्रोटॉन प्लस में आपका न्यूट्रॉन। और आपको एक चीज और पता होना चाहिए, जो प्रोटॉन होते हैं ना, प्रोटॉनों की जो संख्या होती है ना, वही आपके इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी होती है, ये भी आपको पता होगा। अब यहाँ पे द्रव्यमान कितना गिवन है, 27। अगर हम 27 इक्वल टू प्रोटॉन क्या है, हमें नॉर्मल सी बात है प्रोटॉन कितने गिवन है आपके 13, क्योंकि 13 क्या है, परमाणु क्रमांक, जो परमाणु क्रमांक है यही आपके प्रोटॉनों की संख्या होती है। तो ये क्या है आपके 13 गिवन है। अब हमें निकालने क्या है, न्यूट्रॉन निकालने हैं, तो 27 में से 13 जाएंगे, न्यूट्रॉन कितने आ गए आपके 14 आ गए, यानी कि प्रोटॉन तो आपके 13 हो गए और न्यूट्रॉन आपके 14 हो गए, लेकिन बीच में क्या है आपका इलेक्ट्रॉन निकालना है, और यहाँ पर एक्स थ्री प्लस दे रखा है, यानी कि 13 ही क्या होंगे आपके इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन एक्स थ्री प्लस की वजह से 13 में से हम 3 माइनस कर देंगे, तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा 13, 10 और 14। देखिए आप कहाँ पे है, 13, 10 और 14, यानी कि करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर 4। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उस समुच्चय की पहचान कीजिए जो द्विलिंगी पुष्पों में उत्पन्न करने वाले पादपों से बना होता है, यानी कि जिसके अंदर मादा और जन, मादा और नर दोनों शामिल होते हैं। तो देखिए अब यहां पर देखिए आप, जब पुष्प में पुंकेसर अथवा स्त्रीकेसर में कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो पुष्प क्या कहलाता है, आपका एकलिंगी कहलाता है, जैसे आपका पपीता हो गया और तरबूज हो गया। लेकिन जब पुंकेसर और स्त्रीकेसर यानी कि जन नर और मादा जब दोनों शामिल होते हैं ना, उन्हें हम उभयलिंगी या द्विलिंगी भी कहते हैं, जैसे आपका गुड़हल हो गया और सरसों हो गया। अब आप ऑप्शन को देखिए, यहाँ पर क्या है आपका सरसों, गुलाब और पिटोनिया। अब और कहीं पर आपको सरसों दिखाई दे रहा है, यहाँ पर है सरसों, लेकिन यहाँ पे पपीता दे दिया। पपीता क्या है आपका एकलिंगी होता है, तो करेक्ट आंसर होगा आपका आंसर नंबर सेकंड, यानी कि सरसों, गुलाब और पिटूनिया। ठीक है, आगे देखिए, गलत कथन की पहचान कीजिए। दुमटी मृदा की अपेक्षा चिकनी मृदा अधिक सुवाहित होती है, एकदम सही है भाई। दुमटी मृदा की तुलना में चिकनी मृदा अधिक उर्वर होती है, ये आपका गलत है और हमसे गलत पूछा था, तो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर सेकंड। और इसका कुछ क्वेश्चन का जो प्रूफ है मैं इसलिए नहीं दे पा रहा हूं क्योंकि ये चीजें अलग अलग जगह दी गई हैं और अलग जगह से कंसेप्ट बनाकर तब क्वेश्चन डाले गए हैं, ठीक है ना। यहाँ पर एच टी स्टेटमेंट नहीं है, जहां पर एच टी स्टेटमेंट है वो प्रूफ आपको मैं दिखा रहा हूं, लेकिन आप विश्वास कीजिए सब क्वेश्चन हमारे एज it is किताब में से ही है, बस सिर्फ और सिर्फ सबका अपना अपना पढ़ने का तरीका होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ माचिस के निघर्षण, निघर्षण का मतलब होता है जो उसका रबिंग सरफेस होता है ना, जिस पर हम तिल्ली को रगड़ कर जलाते हैं, तो उसके बारे में पूछा है, उसके पृष्ठ पर क्या विद्यमान होता है। तो ये आपका करेक्ट आंसर जो आएगा ना वो आएगा आंसर नंबर फर्स्ट, यानी कांच का चूर्ण और लाल लाल फास्फोरस। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूं, जब माचिस की तिल्ली को खुरदरी सतह पर यानी कि जो रबिंग सरफेस होता है ना रगड़ा जाता है तो कुछ लाल फास्फोरस श्वेत फास्फोरस में परिवर्तित हो जाता है। अब ऊपर देखिए आप, रगड़ने वाली सतह पर चूर्णित कांच और थोड़ा सा लाल फास्फोरस लगाते हैं। आ गया ना आपका कांच और आपका लाल फास्फोरस, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा आंसर नंबर फर्स्ट। आगे देखते हैं, ए और बी अपने हार्मोन तब स्रावित करते हैं जब उन्हें ग्रंथि सी खालिस्तान से आदेश प्रदान प्राप्त होता है। अब देखिए आदेश कौन देगा, नॉर्मल सी बात है हाई अथॉरिटी देगी। तो आप इनमें से देखिए, अब आप हाई अथॉरिटी क्या है, आपकी मास्टर ग्रंथि बोली जाती है पीयूष ग्रंथि को। तो कहने का मतलब क्या है, लास्ट में क्या आएगी, आपकी पीयूष ग्रंथि आएगी। अब आप देखिए और किसी में है लास्ट में, किसी में नहीं है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सेकंड, एकदम ईजी था। आगे देखिए, सूची छिद्र कैमरे द्वारा निर्मित प्रतिबिंब वास्तविक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन इस तथ्य की उपयुक्त व्याख्या प्रदान करता है। अब आप प्रूफ को देखिए, यहां पे देखिए आप, सूर्य के प्रतिबिंबों के साथ क्या होता है, क्या वे प्रतिबिंब भी हमें उल्टी दिखाई देते हैं। देखिए निश्चय ही यह सब परिणाम जो हम देख रहे हैं, जैसे छायाओं का बनना, सूची छिद्र प्रतिबिंब कैसा बनता है आपका वास्तविक बनता है, आदि तभी संभव है जब प्रकाश केवल सरल रेखा में गमन करे। ऐसी रेखा में केवल सरल रेखा के अंदर गमन करे, यानी कि सीधी रेखा के अंदर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, आंसर नंबर सेकंड, यानी कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है, किसके अंदर, आपका सूची छिद्र कैमरे के अंदर। तो मैंने आपको हर क्वेश्चन का प्रूफ दिखा दिया है, जो मैं आपको नहीं दिखा पाया हूं उनका रीजन सिर्फ और सिर्फ इतना है कि वो चीज़ें एक साथ नहीं थी, तो यहाँ पर मैं इतनी जो इमेजेस हैं वो लगा नहीं पाता, तो इसलिए मैं नहीं दिखा पाया। लेकिन हंड्रेड परसेंट जो क्वेश्चन है वो आपके एनसीईआरटी से हैं, तो मैं आपको BEST से BEST MATERIAL प्रोवाइड करवाऊंगा। आपका काम सिर्फ और सिर्फ अच्छे से बार बार वीडियो को देखना है। तो अगर आपने CHANNEL को सब्सक्राइब नहीं किया है तो CHANNEL को सब्सक्राइब कर लेना। ये आपकी आंसर की थी। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। Thank you.